श्री गणेशाय नमः। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवो सर्वकालेषु सर्वदा। ganesh chaturthi की आप सभी को हार्दिक बधाई। तो ganesh chaturthi तो हमने बहुत अच्छे से मनाई। अब हम विसर्जन देखेंगे कि हम ganesh भगवान का प्रेम पूर्वक विसर्जन कैसे करते हैं। तो आइए जानते हैं कि हम विसर्जन कैसे करेंगे। तो सुबह की पूजा आप वैसे ही कीजिए जैसे आप नित्य कर रही हैं। विसर्जन का आपने क्या समय रखा है देख लीजिए। उससे पहले हम सुबह की पूजा करेंगे जैसे हम प्रतिदिन करते हैं। भोग लगाएंगे, दीप लगाएंगे, आरती लगाएंगे, कुमकुम लगाएंगे, सभी चीज़ें हम बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे हम दस दिनों से इनकी सेवा कर रहे थे। आपने जितने दिनों के लिए रखा है उतने दिनों से आप जो सेवा कर रहे थे हम बिल्कुल वैसे ही पूजा करेंगे। अक्षत फूल सब चढ़ाते हुए, दुर्वा चढ़ाते हुए हम ज़रूर चढ़ाएंगे और जल हम ज़रूर रखेंगे। प्रतिदिन हम जल ज़रूर रखेंगे क्योंकि जल ज़रूर रखना होता है। भोग लगाने के बाद आप जल का रखना बिल्कुल ना भूलें, इसलिए आप जल ज़रूर रखें। इस सुबह की पूजा हमने वैसे ही कर ली है। अब हम करेंगे शाम की पूजा, जब हम विसर्जन करेंगे। आपने जो भी समय विसर्जन का रखा है वो कीजिए। तो विसर्जन अगर आप दोपहर में कर रहे हैं तो भी आप कीजिए। फिर से हम जल छिड़केंगे और ganesh भगवान को भी जल छिड़केंगे, कलश पे भी जल छिड़केंगे। प्रेम पूर्वक हम जल छिड़कते हुए और विसर्जन की आखिरी पूजा करेंगे। तो विसर्जन के समय भी आपको पूजा करनी है, चाहे आप सुबह में पूजा करके दोपहर में विसर्जन कीजिए या शाम को विसर्जन कीजिए, आपको वो पूजा फिर से करनी होती है। तो हम फिर से भोग लगाएंगे क्योंकि अब विसर्जन विदाई का समय है तो ज़रूर हम फिर से भोग लगाएंगे। उसके बाद हमें जो भी पर्याप्त हो वो भोग लगाएं। ganesh जी को केले का भोग लगाएं, सेब का भोग लगाएं, मोदक का भोग लगाएं, ज़रूर लगाएं क्योंकि अभी विसर्जन का समय है तो हम फिर से पूजा करेंगे विसर्जन के समय में, उसी तरह से जैसे हम नित्य करते आ रहे हैं। इसके बाद आप ध्रुवा चढ़ाएं, जो भी आपके पास सामान हो वो चढ़ाएं और विसर्जन के समय पे फिर से एक बार पूजा करें। वैसे ही पूजा करते हुए हम ध्रुवा चढ़ाएंगे। विसर्जन का समय आप हाथ पे अक्षत लेके विसर्जन के लिए अनुमति मांगे। भगवान से हाथ में अक्षत, फूल और ध्रुवा लेके विसर्जन के लिए अनुमति मांगे कि भगवान हम विसर्जन करने जा रहे हैं, हमें आज्ञा दीजिए। उसके बाद आप प्रेम पूर्वक आरती कीजिए। अगर आपको आरती नहीं आती है तो आप श्री गणेशाय नमः या फिर आरती को यूं ही घुमाते हुए पांच बार या सात बार घुमा ले, ये भी आरती का स्वरूप है। आरती करते हुए आप विसर्जन के लिए आज्ञा मांगते रहिए, मन ही मन प्रभु से आज्ञा मांगिए कि गणपति महाराज हमें विसर्जन की आज्ञा दीजिए, हमने इतने दिनों तक आपकी सेवा की है, अब हमें इसका विसर्जन करना है तो हमें आज्ञा दीजिए। उसके बाद हम एक लाल कपड़े पर कुछ मेवा किशमिश लेंगे। जब कोई घर से बाहर जाता है तो हम उसे कैसे खाने का कुछ सामान देते हैं, तो प्रभु भी जब जा रहे हैं तो हमें कुछ तो देना होगा ना। तो इस तरह से हम लाल कपड़े में बांध कर, अच्छी तरह से बांध कर हम प्रभु के हाथ में बांध देंगे। इसे अच्छे तरह से लाल कपड़े में बांधते हुए हम भगवान के हाथ में बांध देंगे या फिर वहीं रख देंगे। अगर आप घर में विसर्जन कर रहे हैं तो फिर हम इसे उतार लेंगे। अगर आप किसी नदी तालाब में विसर्जन कर रहे हैं तो इसे जाने देंगे, क्योंकि थोड़ी देर बाद इस गठरियों में बंधी हुई चीज़ों को मछलियाँ खा जाएँगी, इसलिए इसे बर्बाद नहीं होता तो हम नदी तालाब में इसी तरह से विसर्जन करते हैं। और आप भी देखिए, कृपया विसर्जन अच्छे से कीजिएगा, क्योंकि अगर मिट्टी की मूर्ति है तो आप घर में विसर्जन कर लीजिए, एक बड़े से पात्र में जल लीजिए जिसमें मूर्ति अच्छे से विसर्जित हो जाए, अच्छे से डूब जाए। और अगर ये मिट्टी की मूर्ति है तो आप घर में ही अच्छे से विसर्जन कर सकते हैं। मेरे तो पास में नदी तालाब है तो मैं नदी तालाब में जाकर ही विसर्जन करूँगी। इसलिए अगर आप घर में विसर्जन कर रहे हैं तो ऐसे ही उठाइए। अगर नदी तालाब में विसर्जन करने जा रहे हैं तो एक पटरी पर लेके जाइए। जैसे आप गणे भगवान को घर लेके आते हैं ना, जैसे गणपति महाराज को एक चौकी के पटरे पर लेके आते हैं, ठीक उसी तरह विसर्जन के लिए भी लेके जाना है। इसमें हम अक्षत, फूल, कुमकुम, रोड़ी डालते हुए भगवान से हाथ जोड़कर विसर्जन के लिए आज्ञा मांगेंगे। उसके बाद हम सभी चीज़ों को थोड़ा सा हिला देंगे, हिलाते हुए मूर्ति को भी हिला देंगे, कलश को भी हिला देंगे, हिलाते हुए हम विसर्जन करने के लिए डालेंगे। तो आप अगर घर में विसर्जन कर रहे हैं तो यह पोटली उतार लीजिए, अगर क्योंकि घर में तो ये चीज़ें विसर्जित नहीं होंगी, इसीलिए आप जनेऊ चाहें तो उतार सकते हैं, किसी गणेश भगवान के मंदिर में दे दीजिए या फिर साथ में विसर्जन कर दीजिए। मैं नदी तालाब में विसर्जन करूंगी तो मैं साथ में विसर्जन कर दूंगी। अगर आप घर में विसर्जन कर रहे हैं तो जनेऊ को किसी भी गणेश भगवान के मंदिर में दान कर दीजिए। तो मैं नदी में विसर्जन करूँगी, इसलिए मैंने ये पोटली बांध दिया है वापस, मैं वापस इसे नदी में ही विसर्जन करूँगी। आप लोग अगर घर में विसर्जन कर रहे हैं तो इसी तरह से विसर्जन कीजिएगा। उसके बाद हम बाकी बची चीज़ों का क्या करेंगे वो देखिए। तो फल हम उठा लेंगे, फल हम भोग स्वरूप सभी को प्रसाद में वितरण कर देंगे। मोदक भी हम ले लेंगे और ये गड़ी जो हमने दस दिनों से रखा हुआ है इसे भी हम उठा लेंगे, इसे भी हम प्रसाद स्वरूप सभी भक्तों में वितरण कर देंगे। उसके बाद बची हुई सामान का देखिए हम क्या करते हैं। तो दक्षिणा, दक्षिणा आप मंदिर में दान कर दें या फिर किसी भी गरीब को दान कर दें, पंडित को दान कर दें, आप दक्षिणा को दान कर दें। उसके बाद सभी फूलों को हम इकट्ठा कर लेंगे। इन फूलों को जो भी हमने दस दिनों से सारे फूल इकट्ठा करके रखे हुए हैं इसको भी हम उसी के साथ रख देंगे। फिर हम देखिए रिद्धि सिद्धि माता को उठा लेंगे, इसे भी हम ऐसे ही नहीं रखेंगे, इसे भी हम जल का छींटा लगाएंगे। बहुत प्रेम पूर्वक हम इन्हें भी विसर्जन कर देंगे। पहले ही हम जल छींट कर विसर्जन कर चुके थे, लेकिन फिर भी हम विसर्जन करके या तो आप इसे फिर से पूजा में यूज़ कर लीजिए या फिर अपनी तिजोरी में रख लीजिए। इसे अलमारी में भी रखना बहुत शुभ होता है, तो आप इसे चाहे तो अपनी अलमीरा में रख सकते हैं या फिर पूजा में फिर से धो के यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि सुपारी को फिर से पूजा में धो के यूज़ किया जाता है। फिर हम सभी फूलों को इकट्ठा कर लेते हैं। नारियल को भी हम या किसी गणेश भगवान के मंदिर में दान कर देंगे या फिर किसी नदी तालाब में आप इसे बहा सकते हैं। बहाने से अच्छा है कि आप इसे कहीं दान ही कर दीजिए, इसलिए इस श्रीफल को भी हम दान कर देंगे।
उसके बाद इस चावल को हम इकट्ठा कर लेंगे। ये पत्तियों को भी, आम की पत्तियाँ हो, जो भी हो, फूल पत्ते हो, कलश में सभी को हम इकट्ठा कर लेंगे। इसे हम या तो भूमि विसर्जन कर देंगे या फिर कहीं नदी तालाब में डाल देंगे। कृपया ऐसे ना फेंकें, क्योंकि अच्छा नहीं लगता, ना पैर लगता है। दस दिन से पूजा हुई है इन सभी चीज़ों को। ये कलश का जल भी हम ऐसे नहीं रखेंगे, इसे भी हम अपने घर में छींट देंगे। ये जल शांति जल बन जाता है, इसे अपने घर में ज़रूर छींटिए, बहुत ही अच्छा होता है। उसके बाद बचे हुए जल को हम गमले में डाल देंगे। ध्यान रहे तुलसी के पौधे में ना डालिएगा। मैं एक बार फिर से कहती हूँ कि इस जल को तुलसी के पौधे में छोड़कर बाकी सभी गमलों में आप डाल सकते हैं, इसलिए इसे तुलसी के पौधे में ना डालिए। बाकी हम सभी चावलों को इकट्ठा कर लेंगे। अगर चावल बहुत थोड़े से हैं तो आप चिड़ियों को दे सकते हैं। अगर चावल ज़्यादा हैं तो आप इसमें और थोड़े से चावल मिलाकर कहीं मंदिर में दान कर दीजिए। किसी एक व्यक्ति का भोजन हो, इतना चावल आप ज़रूर दान कीजिए। इसलिए इसे आप किसी भी जगह दान कर सकते हैं। उसके बाद इस कपड़े को हम धो के फिर से यूज़ कर लेंगे। चौकी को भी हम दोबारा पूजा में यूज़ कर लेंगे।